C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा दो की उर्दू की ध्वनि पुस्तक शहनाई भाग दो।
सबक पंद्रह, सफ़ा नंबर नब्बे, पड़ोसी। कई रोज से चिड़ा और चिड़िया बहुत परेशान थे। उन्हें अपना घोंसला बनाने के लिए कोई महफूज जगह नहीं मिल रही थी। ढूंढते ढूंढते वो एक घने जंगल में पहुँच गए। उस जंगल में एक बहुत पुराना दरख्त था। उन्होंने उसकी शाख पर अपना घोंसला बना लिया। चिड़िया अपने घोंसले में बहुत खुश थी। उसे अगर दुख था तो बस ये कि वहाँ चिड़ियों के और घोंसले नहीं थे और न ही जान पहचान वाले थे। उसने अपने दिल की बात चिड़े से कह दी, बोली,
देखो, कल ही कौवे ने हमारे पड़ोस की शाख पर घोंसला बनाया है। कौवा अकेला रहता है। मुझे बड़ा डर लगता है। हमें यहाँ अपनी जान पहचान बढ़ानी चाहिए। कुछ दूसरी चिड़ियों के घोंसले होते तो किसी बात का खटका नहीं रहता।
इस सफे पर ऊपर की जानिब एक तस्वीर दी गई है, जिसमें एक शाख पर बिल्ली और उसके सामने घोंसले में दो छोटे बच्चे दिखाए गए हैं और साथ ही दूसरी शाख पर एक कौवा बैठा दिखाया गया है। सफा नंबर इक्यानवे। चिड़े ने कहा, घबराने की बात नहीं, वक्त पर जो काम आए वही अपना होता है। धीरे धीरे चिड़िया चिड़े और कौवे में खूब दोस्ती हो गई और वो मिलजुल कर रहने लगे। कुछ दिनों के बाद चिड़िया ने दो अंडे दिए और उन अंडों से दो नन्हे मुन्ने खूबसूरत बच्चे निकले। कौवा चिड़िया के बच्चों से बहुत प्यार करता था। जब चिड़िया दाना चुगने बाहर जाती, कौवा उसके बच्चों की निगरानी करता। कौवा बाहर जाता तो चिड़िया और चिड़ा उसके घोंसले की देखभाल करते। इस तरह वो दोनों पड़ोसी एक दूसरे की ज़रूरत में काम आने लगे।
इस सफ़े पर तीन तस्वीरें दिखाई गई हैं। पहली तस्वीर में चिड़ा और चिड़िया आपस में बात कर रहे हैं। दूसरी तस्वीर में चिड़ा और चिड़िया खाली घोंसले को देख रहे हैं और तीसरी तस्वीर में चिड़ा और चिड़िया कौवे से बात कर रहे हैं और उनका घोंसला खाली है।
सफा नंबर बानवे।
एक दिन की बात है, घोंसले में बच्चे अकेले थे। अचानक बच्चों की ची ची की आवाज़ सुनकर कौवे ने अपने घोंसले से सिर बाहर निकाला। उसने देखा कि एक बिल्ली चिड़िया के बच्चों की ताक में बैठी है। कौवा सहम गया। वो बच्चों को बचाने की तरकीब सोचने लगा। वो दरख्त की सबसे ऊँची शाख पर बैठकर ज़ोर ज़ोर से काएँ काएँ करने लगा। उसकी आवाज़ सुनकर सारे पड़ोसी जमा हो गए। सब के सब ज़ोर ज़ोर से चीखने चिल्लाने लगे। चीख पुकार की आवाज़ें सुनकर बिल्ली बहुत घबराई और डर कर भाग गई। थोड़ी देर के बाद जब चिड़ा और चिड़िया घर लौटे तो उनके बच्चों ने सारा क़िस्सा सुनाया। वो बहुत खुश हुए और अपने पड़ोसी कौवे का दिल से शुक्रिया अदा किया।
इस सफ़े पर दो तस्वीरें दी गई हैं। पहली तस्वीर में चिड़ा और चिड़िया अपने घोंसले में बैठे दो अंडों को देख रहे हैं और दूसरी तस्वीर में घोंसले में दो छोटे चिड़िया के बच्चों को दिखाया गया है।
सफ़ा नंबर तिरानवे। मश्क, पढ़िए और समझिए।
पड़ोसी,
आसपास में रहने वाला।
महफूज,
हिफाजत से सही सलामत।
दरख्त, शाख, घोंसला,
पेड़। टहनी। परिंदों का घर।
खटका, निगरानी,
डर। देखभाल।
ताक में होना,
तलाश में रहना।
सहम जाना, तरकीब, क़िस्सा।
डर जाना। तरीका। वाकया।
असातिज़ा के लिए हिदायत। कहानी की तस्वीरों को दिखाकर बच्चों से उनको अंदाज़ा लगाकर पढ़ने और सुनाने के लिए तरगीब दीजिए। पड़ोसियों से उनके ताल्लुकात कैसे हैं, इस पर गुफ्तगू करवाई जाए। हमारे आसपास कौन-कौन से परिंदे होते हैं, बातचीत कराई जाए।
सफ़ा नंबर चौरानवे। सोचिए और बताइए।
एक, चिड़िया और चिड़ा क्यों परेशान थे?
दो, चिड़िया को किस बात का दुख था?
तीन, दोनों पड़ोसी एक दूसरे के किस तरह काम आते थे?
चार, कौवे ने चिड़िया के बच्चों की जान कैसे बचाई?
पाँच, बिल्ली क्यों भाग गई?
खाली जगहों में मुनासिब लफ्ज लिखिए। अकेले, निगरानी, दरख्त, महफूज, किस्सा।
एक, उन्हें अपना घोंसला बनाने के लिए कोई खाली जगह जगह नहीं मिल रही थी।
दो, जंगल में एक बहुत पुराना खाली जगह था।
तीन, कौवा उसके बच्चों की खाली जगह करता।
चार, घोंसले में बच्चे खाली जगह रहते थे।
पाँच, बच्चों ने उन्हें सारा खाली जगह सुनाया।
सफ़ा नंबर पिचानवे। तस्वीरें देखकर जानवरों और परिंदों की आवाज़ें लिखिए। यहाँ नीचे कुछ परिंदों और जानवरों की तस्वीर दी गई हैं। पहली तस्वीर चिड़े की है, दूसरी तस्वीर कौवे की है, तीसरी तस्वीर तोते की है, चौथी तस्वीर बिल्ली की है और पांचवीं तस्वीर कबूतर की है। सफ़ा नंबर छियानवे। अपने पड़ोसियों के साथ आप किस तरह मिलजुल कर रहते हैं, अपनी जमात में बातचीत कीजिए।
इस मश्क के सामने दो औरतों की तस्वीर दिखाई गई है, जिनमें दोनों आपस में बातचीत और हँसी मजाक कर रही हैं।
अपनी पसंद के किसी परिंदे की तस्वीर बनाकर रंग भरिए। खाली जगह।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा दो की उर्दू की ध्वनि पुस्तक शहनाई भाग दो, वाचन स्वर शिमाइला परवेज और परवेज गौहर। तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो, ध्वन्यांकन मयंक कुमार, निर्माण सहायक तनु गुप्ता, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.